हेलो दोस्तों, very good morning. Online study point channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज है बाईस जुलाई और आज हम देखेंगे बाईस जुलाई के मोस्ट इम्पॉर्टेंट current affairs. दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद कहना चाहूँगी कि आप लोगों ने इतना अच्छा अच्छा कमेंट्स किया, इतने पॉजिटिव कमेंट्स किए जिससे हम लोगों को काफ़ी मोटिवेशन मिला और मुझे भी एक कार्य करने की एक नई ऊर्जा प्राप्त हुई। दोस्तों, ऐसे ही हौसला अफजाई करते रहिए, मोटिवेशन बनाते रहिए ताकि हम आपको नए नए कंटेंट्स, नए नए अच्छे अच्छे वीडियोस देते रहें। दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आपको हमारे सपोर्ट के लिए भी काम करना होगा और इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करना होगा, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना होगा ताकि हमें भी कुछ नया करने की ऊर्जा मिलती रहे। दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद। अपना सुझाव, फीडबैक कमेंट सेक्शन में अवश्य देते रहें ताकि हम उस पर काम कर सकें। दोस्तों, चलिए चलते हैं इसी के साथ अपने आज के current affairs की ओर और बात करते हैं कि आज क्या क्या महत्वपूर्ण सवाल उत्पन्न हुए हैं। पहला सवाल है आज का, हाल ही में किसको जैगवार लैंड रोवर के सी ई ओ के रूप में नियुक्त किया गया है? दोस्तों, इसका सही जवाब है एड्रियन मार्डेल। एड्रियन मार्डेल, बात करें एड्रियन मार्डेल की तो ये तीन साल की अवधि के लिए नियुक्त किए गए हैं और यह नियुक्ति टाटा मोटर्स के द्वारा की गई है, जो जे एल आर के मालिक हैं। सी ई ओ बनने से पहले मार्डेन सोलह नवंबर दो हज़ार बाईस से अंतरिम सी ई ओ के रूप में कार्य कर रहे थे। बात करें रिचर्ड मेलिनेक्स, पहले बारह दिसंबर दो हज़ार बाईस से कार्यवाहक मुख्य वित्तीय अधिकारी थे। तो दोस्तों, इसका सही जवाब है एड्रियन मार्डेल को जैगवार लैंड रोवर का मुख्य कार्यकारी अधिकारी बनाया गया है। बात करें टाटा मोटर्स लिमिटेड की तो यह एक भारतीय बहुराष्ट्रीय ऑटोमोटिव विनिर्माण कंपनी है। यह टाटा समूह के एक भाग के रूप में ही कार्य करती है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ पैंतालीस में जहांगीर रतनजी दादाभाई टाटा के द्वारा की गई थी। इसके मुख्यालय की अगर हम बात करें तो यह मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है और मुंबई महाराष्ट्र हमारे भारत की वित्तीय राजधानी भी कहलाती है। टाटा मोटर्स के अध्यक्ष कौन हैं? ये हैं नटराजन चंद्रशेखरन जी। दोस्तों, दो हज़ार तेईस की कुछ प्रमुख नियुक्तियों को देख लेते हैं जो आपके एग्जाम्स में अक्सर पूछी जाती हैं, तो आप इन सभी का रिवीजन करते रहिए और ध्यान से सुनते रहिए। कोलकाता पोर्ट के चेयरमैन कौन हैं? रथेंद्र रमन जी हैं। वेकफिट के ब्रांड एम्बेसडर कौन बनाए गए हैं? आयुष्मान खुराना बनाए गए हैं। कोल इंडिया के अगले प्रमुख के रूप में कौन नियुक्त किया गया है? तो पोलावरापु मल्लिकार्जुन को कोल इंडिया का अगला प्रमुख नियुक्त किया गया है। वर्ल्ड बैंक के चौदहवें अध्यक्ष कौन बने हैं? अजय बंगा जी बने हैं।
दोस्तों, उदित सर ने बड़ी हुई मेहनत से आप सभी के लिए छः महीने के current affairs को एक पीडीएफ में संग्रहित किया है और जो आपके एग्ज़ाम में कम समय होने पर भी बहुत ही उपयोगी साबित हो सकती हैं। तो दोस्तों, current affairs के रैपिड रिवीजन के लिए आप इन पीडीएफ्स का सहारा ले सकते हैं। साथ ही साथ गणित के हैंड रिटन नोट्स, सामान्य विज्ञान और सामान्य ज्ञान के भी प्रश्नों का संग्रह कर एक पीडीएफ तैयार की गई है जो आपके एग्जाम के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों, इन सारी पीडीएफ्स को प्राप्त करने के लिए आप नीचे दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं और अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो इस नंबर पे क्वेरी कर सकते हैं। आपके सभी सवालों का जवाब दिया जाएगा और आपको पीडीएफ भी अवेलेबल कराई जाएगी। दोस्तों, अपनी तैयारी को और ज़्यादा मजबूत करने के लिए इस पीडीएफ को ज़रूर लें। आज का अगला प्रश्न है, हाल ही में कौन टेस्ट क्रिकेट में छह सौ विकेट लेने वाले दूसरे तेज गेंदबाज बने हैं? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी स्टुअर्ट ब्रॉड। दोस्तों, स्टुअर्ट ब्रॉड की बात करें तो जैसा आप पिक्चर में देख रहे हैं, ये इंग्लैंड के रहने वाले हैं। इंग्लैंड के स्टुअर्ट ब्रॉड ने टेस्ट क्रिकेट में छह सौ विकेट की उपलब्धि हासिल करने वाले दूसरे तेज गेंदबाज बन गए हैं। इन्होंने यह उपलब्धि ओल्ड ट्रैफर्ड में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ चौथे एशेज टेस्ट के दौरान हासिल की। इन्होंने मैच के पहले दिन ही छह सौ विकेट के आंकड़े तक पहुंचने के लिए ट्रेविस हेड का महत्वपूर्ण विकेट ले लिया था। यह उल्लेखनीय उपलब्धि हासिल करने वाले एकमात्र अन्य तेज गेंदबाज ब्रॉड के इंग्लैंड टीम के साथी जेम्स एंडरसन भी हैं। दोस्तों, इस सूची में शीर्ष स्थानों पर स्पिनरों का ही कब्जा रहा है, जैसे Muttiah Muralitharan, Shane Warne, James Anderson, Anil Kumble, Stuart Broad. तो इसका सही जवाब है स्टुअर्ट ब्रॉड। आज का तीसरा सवाल है, जीवन बीमा निगम के नए प्रबंध निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इसका सही जवाब है सतपाल भानु। दोस्तों, सत सतपाल भानु जी वर्तमान में भोपाल में भारतीय जीवन बीमा निगम के आंचलिक कार्यालय में अतिरिक्त क्षेत्रीय प्रबंधक के रूप में कार्यरत हैं और इन्हें ही कंपनी का नया प्रबंध निदेशक नियुक्त कर दिया गया है। इन्होंने सिद्धार्थ मोहंती से पदभार ग्रहण किया है, जिन्हें अप्रैल दो हज़ार तेईस में इसके अध्यक्ष के रूप में नियुक्त कर दिया गया था। बात करें एल आई सी की, यानी भारतीय जीवन बीमा निगम के मुख्यालय की, तो यह भी मुंबई में स्थित है। दोस्तों, हाल ही में हुई कुछ और नियुक्तियों को भी देख लेते हैं जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट हैं। जैसे न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री कौन बने हैं? क्रिस हिपकिंस बने हैं।
एन सी बी सी के अध्यक्ष हंसराज गंगाराम अहिर को बनाया गया है। एन सी बी सी का फुल फॉर्म होता है National Commission for Backward Classes. दोस्तों एन सी बी सी का फुल फॉर्म भी याद रखिएगा और अध्यक्ष को भी याद रखिएगा, क्योंकि ये दोनों ही एग्जाम के पर्पज़ से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। इजरायल के प्रधानमंत्री कौन बने हैं? बेंजामिन नेतन्याहू बने हैं। केनरा बैंक के सी ई ओ एम डी कौन बने हैं? के सत्यनारायण राजू बने हैं। तो दोस्तों इन नियुक्तियों को बार बार रिवीजन करते रहिए ताकि आप भूले नहीं। अगला सवाल है, हाल ही में नॉर्थ चैनल पार करने वाले सबसे कम उम्र के व्यक्ति कौन बन गए हैं? दोस्तों इसका सही जवाब है ऑप्शन सी अंशुमन झिंगरन। दोस्तों आपको बता दें कि अंशुमन झिंगरन अट्ठारह वर्ष के हैं और इन्होंने नॉर्थ चैनल को पार करके सबसे कम उम्र के व्यक्ति का खिताब जीत लिया है। ये नवी मुंबई के रहने वाले हैं और इन्होंने नॉर्थ चैनल उत्तरी आयरलैंड के उत्तर पूर्वी तट और स्कॉटलैंड के दक्षिण पश्चिमी तट के बीच स्थित है। यह एक चुनौतीपूर्ण जलडमरू मध्य है जो आयरिश सागर के अंत के रूप में कार्य करता है और उत्तर पश्चिम की ओर अटलांटिक महासागर में बहता जाता है। इंग्लिश चैनल तैरकर पार करने वाले पहले भारतीय मिहिर भोज थे। सॉरी दोस्तों, मिहिर सेन जी थे। इनका नाम मिहिर सेन था। यानी इंग्लिश चैनल तैर कर पार करने वाले पहले भारतीय कौन थे? मिहिर सेन थे। इसको याद रखिएगा, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अगला सवाल है, हाल ही में मलेशिया ने इस्लामिक हिजड़ा पुरस्कार से किसको सम्मानित किया है? दोस्तों इसका सही जवाब है ऑप्शन बी कंथापुरम। बात करें कंथापुरम की तो मलेशिया ने अखिल भारतीय सुन्नी जमीयतुल उलमा के महासचिव और भारत के वर्तमान ग्रैंड मुफ्ती को अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान से नवाजा है। प्रतिष्ठित हिजरा पुरस्कार शेख अबू बकर, जिन्हें कंथापुरम अबू बकर मुस्लियार के नाम से भी जाना जाता है, उनको भारत के भीतर इस्लाम में प्रेम के संदेश को बढ़ावा देने में उनके अमूल्य योगदान के लिए दिया गया है। तो यह पुरस्कार जो है कंथापुरम अबू बकर को दिया गया है। ठीक है, क्यों दिया गया है? क्योंकि उन्होंने भारत के भीतर इस्लाम में प्रेम के संदेश को बढ़ावा दिया है। तो दोस्तों इसे याद रखिएगा, बहुत ही इम्पोर्टेंट हो सकता है क्वेश्चन। दो हज़ार तेईस में कुछ प्रमुख पुरस्कार दिए गए हैं जो आपके एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण हैं, तो इनको आप एक बार देख लीजिए। अंतर्राष्ट्रीय सांख्यिकी पुरस्कार दो हज़ार तेईस कल्यामपुड़ी राधाकृष्ण राव को दिया गया है। लिपजिग पुरस् बुक पुरस्कार दो हज़ार तेईस मारिया स्टेपानोवा को दिया गया है। वीरता पुरस्कार पाने वाली वायुसेना की पहली महिला अधिकारी कौन है? दीपिका मिश्रा हैं। वर्ल्ड प्रेस फोटो पुरस्कार दो हज़ार तेईस से किसे सम्मानित किया गया है? तो एवगेनी मालोलेटक को वर्ल्ड प्रेस फोटो पुरस्कार से नवाजा गया है। दोस्तों, इन्हें बार बार रिवीजन करते रहिए, ये एक बार पढ़ के याद होने वाली चीज़ें नहीं हैं। जब तक आप इसका बार बार रिवीजन नहीं करेंगे आपको एग्जाम में नहीं याद आएगा, तो रिवीजन बनाए रखें। छठा प्रश्न है, हाल ही में देश की पहली सैटेलाइट नेटवर्क पोर्टल साइट कहाँ जारी की गई है? दोस्तों, ये पूछ रहा है हाल ही में देश की पहली सैटेलाइट नेटवर्क पोर्टल साइट कहाँ जारी की गई है, तो इसमें आपको ऑप्शन बताना है कौन सा सही है। इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन ए गुजरात। गुजरात को देश की पहली सैटेलाइट नेटवर्क पोर्टल साइट मिलने वाली है। मेहसाणा के पास सैटेलाइट नेटवर्क पोर्टल साइट की स्थापना के लिए गांधीनगर में वन वेब और राज्य सरकार के बीच एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया गया है। पहले चरण के लिए सौ करोड़ रुपए से अधिक की अनुमानित लागत के साथ मेहसाणा जिले के जोताना तालुका में दो स्थानों पर उपग्रह नेटवर्क पोर्टल स्थापित किया जाएगा। तो इसका सही जवाब है दोस्तों गुजरात। बात करें गुजरात की तो इसका गठन एक मई उन्नीस सौ साठ को हुआ था और इसकी राजधानी है गांधीनगर। मुख्यमंत्री हैं भूपेंद्र भाई पटेल, राज्यपाल हैं आचार्य देवव्रत, जिले हैं तैंतीस, राज्यसभा की सीटें हैं ग्यारह सीटें, लोकसभा की सीटें हैं छब्बीस। हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में हरमेहर सिंह लाली संजना सूद ने I S S F J W C में कौन सा पदक जीता है? तो आपको बता दें हरमेहर सिंह लाली संजना सूद ने रजत पदक जीता है। दोस्तों, निशानेबाजी में भारत ने कोरिया के चांगवोन में I S S F junior विश्व चैंपियनशिप के चौथे दिन एक रजत पदक जीता और पदक तालिका में दूसरे स्थान पर शामिल रहा। हरमेहर सिंह लाली और संजना सूद ने स्कीट मिश्रित टीम स्पर्धा में रजत पदक जीता है। उस पदक के साथ भारत चार स्वर्ण, चार रजत और तीन कांस्य पदक के साथ पदक तालिका में दूसरे स्थान पर पहुंच गया है। तो दोस्तों, इसका सही जवाब है रजत पदक। आठवां प्रश्न है, इंटरनेशनल क्रिकेट में पाँच सौ मैच खेलने वाले दसवें क्रिकेटर कौन बने हैं? तो दोस्तों, ये आप सभी के चहेते विराट कोहली जी बन गए हैं। इन्होंने पाँच सौ मैच खेलने वाला दसवें क्रिकेटर होने का खिताब जीत लिया है। भारतीय क्रिकेट में दिग्गज विराट कोहली ने पाँच सौ अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने वाले इतिहास के दसवें क्रिकेटर बनकर एक महत्वपूर्ण उपलब्धि हासिल कर ली है। वेस्टइंडीज के विरुद्ध इन्होंने यह दूसरा टेस्ट मैच खेलने के साथ ही कोहली के नाम एक और उपलब्धि भी दर्ज कर ली है। पाँच सौ अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने वाले खिलाड़ी कौन-कौन से हैं? छह सौ चौंसठ सचिन तेंदुलकर जी ने खेले हैं जो भारत के हैं। छह सौ बावन मैच महेला जयवर्धने जी ने खेले हैं जो श्रीलंका के हैं। पाँच सौ चौरानबे मैच कुमार संगकारा ने खेले हैं जो श्रीलंका के हैं।
अगला प्रश्न है, हाल ही में D P I I T ने किस सरकार के साथ मिलकर संयुक्त रूप से एक जिला एक उत्पाद वाल का शुभारंभ किया है? दोस्तों, अभी तक हमने एक जिला एक उत्पाद स्कीम के बारे में बहुत ही पढ़ा था और अब हम बात कर रहे हैं एक जिला एक उत्पाद वाल का शुभारंभ करने वाला कौन सा राज्य है? तो इसका सही गुजरात राज्य। दोस्तों, एक जिला एक उत्पाद यानी O D P O D O P कार्यक्रम वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग की एक पहल ने राज्य के स्वदेशी शिल्प और कारीगरों को बढ़ावा देने के लिए गुजरात सरकार के साथ एक सहयोजक सहयोग किया है। इस साझेदारी का उद्देश्य राष्ट्रीय स्तर पर गुजरात के उत्पादों की दृश्यता बढ़ाना और उपभोक्ताओं को एम्पोरिया की ओर ले जाना है, जिससे बिक्री को बढ़ावा मिल सके। तो इसका सही जवाब है गुजरात। आज का आखिरी प्रश्न है दोस्तों, एशियाई सर्फिंग चैंपियनशिप का आयोजन किस देश में किया गया है? इसका सही जवाब है मालदीव्स में। भारतीय सर्फ टीम ने मालदीव के थुलिसधु द्वीप में आयोजित एशियाई सर्फिंग चैंपियनशिप में कांस्य पदक जीता है। इस चैंपियनशिप में एशिया के अठारह देशों ने हिस्सा लिया था। भारतीय टीम के पुरुष वर्ग में चार वरिष्ठ सर्फर और अंडर अठारह वर्ग में दो सर्फर शामिल थे। इनमें छः में से पाँच सर्फर तमिलनाडु से थे। भारतीय सर्फिंग महासंघ भारत में सर्फिंग के खेल के लिए मान्यता प्राप्त राष्ट्रीय शासी निकाय है। तो दोस्तों, इसका सही जवाब है मालदीव्स। आइए दोस्तों, इक्कीस जुलाई के current affairs का हम फटाफट रिवीजन कर लेते हैं ताकि आपको प्रश्न के आंसर याद रखने में सहायता मिल सके। हाल ही में कौन इन्वेस्ट इंडिया के प्रबंध निदेशक और सी ई ओ बनी हैं? निवृत्ति राय। हाल ही में भारतीय तटरक्षक बल के पच्चीसवें महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? राकेश पाल। हाल ही में किसको एनी पुरस्कार दो हज़ार तेईस से सम्मानित किया गया है? प्रोफेसर थल्लीपल प्रदीप। हाल ही में किसने सबसे तेज बैडमिंटन हिट के साथ गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है? सात्विक साईराज रंकी रेड्डी। हाल ही में सर्वश्रेष्ठ वेब सीरीज पुरस्कार की शुरुआत कहाँ की गई है? I F F I Goa में। हाल ही में पी वी सिंधु ने विश्व रैंकिंग में कौन सा स्थान प्राप्त किया है? सत्रहवां स्थान। हाल ही में through the broken glass an autobiography किसके द्वारा लिखी गई है? टी एन शेषन के द्वारा। किस भारतीय ग्रैंड मास्टर ने हंगरी में सुपर जी एम शतरंज टूर्नामेंट जीता है? आर प्रज्ञानंदा ने। राज्यसभा के नए उपाध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? एस फांगनोन कोन्याक को। अंतर्राष्ट्रीय शतरंज दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? बीस जुलाई को। दोस्तों, यह हमारे इक्कीस जुलाई के फटाफट रिवीजन थे जो हो गए।
अब आइए देख लेते हैं आज का प्रश्न। अंतर्राष्ट्रीय शतरंज दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? दोस्तों, इस प्रश्न का आंसर आप फटाफट कमेंट सेक्शन में देते रहिए और वीडियोस को देखते रहिए, लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए और सब्सक्राइब करते रहिए। दोस्तों, आप अपना मोटिवेशन, सपोर्ट सब कुछ देते रहिए ताकि हम आप लोगों के लिए कुछ अच्छा करते रहें। दोस्तों, आप अपने पॉजिटिव कमेंट्स सेक्शन में ज़रूर डालना, अपना फीडबैक ज़रूर देना ताकि हम उस पर काम कर सकें। धन्यवाद दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही।